जहां हम लोग आज नेता जी को याद कर रहे हैं वहीं दूसरी दुखत ख़बर भी मिली है के देश के बड़े कारोबारी, उद्योगपती, रतन टाटा जी भी हमारे बीच नहीं रहे हैं एक ऐसे उद्योगपती जिन्हों ने अपना और समू ने देश की अर्थ विवस्ता में बहुत बड़ा योगदान दिया है आजादी से पहले और आजादी के बाद से टाटा समू ने बहुत बड़ा देश की आर्थिक इस सिथी को सुधारने में है और आर्थिक तरक्की के लिए बड़ा योगदान किया है वही रतन टाटा जी से व्यक्तिकत रूप से भी हमारे कई बार मुलाकात हुई है उनकी सोच और उनका विजन यही रहा है कि कारोबार करते समय असूलों के साथ कोई समझाता नहीं असूलों से कारोबार करने के लिए और अपने लाब का समाज के कल्यान के लिए जिस सरीके से उन्होंने लाब का पैसा लगाया है और आम लोगों का कल्यार कैसे हो उस दिशा में एक उधारण पेश किया ऐसे उध्योगपती को भी हम लोग याद करते हैं रतन टाटा जी को वहीं नेता जी इसी धर्ती से लड़ करके इसी धर्ती से संगर्ज करके नेता जी इसी धर्ती पर चोट खा करके धर्ती पुत के नाम से जाने गए और राजनीत के बड़े बड़े उतार चड़ाओ में नेता जी ने समाज को राजनीत को हमिशा दिशा देने का काम किया जो समाज में आर्थिक समाजिक राजने तिक चितना थी उसको जगाने के लिए और देश को समाजवादी विचाधारा से चोड़ करके चलने के लिए उन्होंने जो रास्ता दिखाया है उसी रास्ते पर हम समाजवादी लोग आज चलने हैं और आज के दिन जब निताजी को हम लोग याद करें तो संकर्ब लेते हैं कि समाजवादी मुल्यों को और समाजवादी सिध्धानतों को और बढ़ा करके लोगों के जीवन में कैसे बदलाव आए निताजी ने पूरा जीवन अपना संगर्स इसी में निकाल दिया कि निताजी के सासाथ उनके लोगों का वी जीवन बदले समाज में नई दिशा में गहर बराबरी के खिलाफ और जिनें कभी सम्मान समाज में नहीं मिला था उनको सम्मान दिलाने के लिए निताजी ने पूरा जीवन लगा दिया वही हमारे आसित्तु वही हैं और उनी के रास्ते पे चल करके इस समाजवादी सिद्धान को और मजबूत बनाने का काम हम लोग करेंगे आज समय नहीं है उस पर चर्शा करने का लेकिन इंडिया गडवन्दन समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस गडवन्दन रहेगा हर्याना कश्मीर में उस पर चर्शा अभी न की जाए तो ठीक है लेकिन जब कभी मौका दूसरी बार मिलेगा तो मुलाकात में हम लोग चर्शा करेंगे